नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money और digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं Indian Infotech and software limited stock के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम इस स्टॉक पर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी रैली हम लोग को देखने को नजर आई है। लगातार दोस्तों लोअर सर्किट के बाद अगर इस स्टॉक पर कहीं ना कहीं एक अच्छी रैली का जो ग्रीन सिग्नल है वो हम लोगों को मिला। पर दोस्तों इस स्टॉक पर जो ग्रीन सिग्नल मिल रहा है या हमारे साथ दोस्तों कोई ऑपरेटर्स का ट्रैप हो रहा है, उससे इसको समझना काफ़ी आवश्यक होगा। और साथ ही साथ अगर यहाँ पर रैली अगर देखने को मिल रही है तो किस प्राइस तक इस स्टॉक में जंप नजर आ सकता है और गिरावट अगर होगी तो किस प्राइस तक गिर सकती है। तो सबसे पहले प्राइस के रूप में अगर हम बात करें तो दोस्तों इस स्टॉक की जो प्राइस है वो दो रुपये पचास पैसे पर क्लोजिंग नजर आई है। अब यहाँ पे दस पैसे के आज के सिंगल सेशन पर उछाल देखने को नजर आई है। पर इस बीच अगर यहाँ पे मार्केट में अगर बड़ी जंप की अगर मैं बात करना चाहूँ तो दो रुपये उनसठ पैसे तक एक अच्छा उछाल, एक अच्छा जंप भी हम लोगों को कहीं ना कहीं देखने को नजर आया है। पर इस विपरीत हम बात करें लास्ट से पिछले पाँच सेशन के ऊपर, तो पिछले पाँच सेशन में दोस्तों इस स्टॉक का जो जंप है वो कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग जंप देखने को नजर आया था। पर लगातार हम बात करें दोस्तों <clears throat> लास्ट एक महीने के ऊपर, तो लास्ट एक महीने में दोस्तों काफ़ी अच्छी तेज़ी के बावजूद इस स्टॉक में गिरावट भी देखने को नजर आई है, क्योंकि लगातार जो जंप था वो दो रुपये छियासी पैसे तक इंक्रीज हुआ था, पर उसके विपरीत जो गिरावट हुई दो रुपये चालीस पैसे तक भी नजर आई। कंटिन्यूसली लोअर सर्किट का सामना कहीं ना कहीं ज़्यादा करना पड़ा है। पर अभी दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊँ कि दोस्तों इस स्टॉक पर आगे चलकर फिर से गिरावट का सामना करना पड़ेगा, तो फिर आप बोलोगे सर इसमें तो एक साइड तो आप गिरावट की तरफ बोल रहे हैं और एक साइड आप सर्किट की तरफ। तो दोस्तों इस चीज़ में भी लॉजिक ये होने वाला है कि दोस्तों कंपनी की जो गिरावट है वो कंटिन्यूसली देखने को नजर नहीं आएगी, पर मार्केट जो है हंड्रेड परसेंट गिरेगा, क्योंकि दोस्तों अभी के टाइम जो है नेक्स्ट मंथ मार्च का महीना आने वाला है और जो एक रुपये पाँच पैसे तक जो गिरावट नजर आई थी वो भी दोस्तों आप लोग को दो हज़ार तेईस मार्च के अंदर देखने को नजर आई थी। तो गिरावट जो देखने को मिल रही है तो मार्च का महीना जो है दोस्तों ये सभी के पास दोस्तों फाइनेंशियल के तौर पर अगर बात की जाए तो कंगाली का जो महीना है वो यहाँ पे मिलता है। पर उसके विपरीत इस स्टॉक का जो जंप है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव देखने को मिलने वाला है। लगातार जो रिटर्न है वो दोस्तों लॉन्ग टर्म में इसका बनेगा अच्छा, मिड टर्म में बनेगा अच्छा, पर अभी के लिए दोस्तों कंपनी का जो लगातार जो रिटर्न है वो कहीं ना कहीं दोस्तों छः महीने के अंदर स्ट्रॉन्ग नजर आया था, क्योंकि लगातार अगर इस स्टॉक पर गिरावट हुई है तो ओनली दोस्तों ऑपरेटर्स के ट्रैप के चलते, क्योंकि कंपनी के ऊपर जो कर्ज है वो बिल्कुल भी देखने को नहीं मिल रहा है। साथ ही साथ कंपनी के प्रॉफिट की जो ग्रोथ है वो काफ़ी हाई देखने को मिलती है, तो वो जो उनचालीस सौ उनतीस प्रतिशत के तो काफ़ी हाईली जो प्रॉफिट की ग्रोथ है वो कंपनी ने यहाँ पे बुक कर रखी है। और धीरे धीरे दोस्तों कंपनी के अंदर जो है प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो धीरे धीरे इंक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है। तो पेशेंस अगर हम बनाते हैं किसी चीज़ के लिए तो दोस्तों उस चीज़ का जो रिजल्ट है वो भी हम लोगों को एक अच्छा रिजल्ट देखने को नजर आएगा। फंडामेंटली बात करिए टेक्निकली दोनों साइड दोस्तों अभी के लिए काफ़ी अच्छा जो है मूवमेंट जो है वो चेंज होते हुए देखने को मिल रहे हैं और कंपनी का जो मार्केट कैप है वो भी कहीं ना कहीं दोस्तों एक अच्छा जो मार्केट कैप है उसमें तब्दील होता हुआ देखने को नजर आ रहा है। तो अभी दोस्तों मेरे पर्सनल ओपिनियन के मुताबिक दोस्तों अभी के आप टाइम पर जो है आप होल्डिंग अच्छा खासा बना ले, क्योंकि लगातार जो रिजल्ट है वो भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव नजर आएंगे। और जो लास्ट रिजल्ट पर ही हम खासकर बात कर ले क्वार्टर थ्री के ऊपर, तो दोस्तों कंपनी का जो नेट प्रॉफिट हुआ था वो तीन पॉइंट छप्पन करोड़ का। पर दोस्तों मेरा पर्सनल ओपिनियन अब ये कहता है कि दोस्तों आने वाले नेक्स्ट रिजल्ट के अंदर कंपनी डिविडेंड पे आउट कर सकती है। तो इस चीज़ को दोस्तों हम लोग को ध्यान में रखते हुए इन्वेस्टमेंट बनाना है और लगातार जो डेटा है उस पर कंटिन्यू हम लोग को होल्ड रखने की आवश्यकता है। इसलिए मैं आप लोग को सजेस्ट कर रहा था कि आप मिड टर्म और लॉन्ग टर्म दो टर्म यहाँ पे कंटिन्यू होल्ड रख ले, क्योंकि लगातार जो आंकड़े हैं वो काफ़ी पॉजिटिव और प्रभावित देखने को मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा जो सिग्नल है वो पॉजिटिव देखने को मिल रहा है और जो लगातार जो अप डाउन है वो भी कहीं ना कहीं आने वाले टाइम के लिए एक अच्छा हम लोगों के पास जो एक मौका है वो यहाँ पे मिल रहा है। तो आने वाले लिए दोस्तों लंबे समय के लिए दोस्तों आप अच्छे खासी होल्डिंग बना लेना। पर मैं एक चीज़ सजेस्ट करूंगा कि दोस्तों टोटल जो पोर्टफोलियो है वो इन्वेस्टमेंट ना करें किसी भी इन्वेस्ट स्टॉक में। आप दोस्तों जो पोर्टफोलियो है अपना वो किसी भी एक स्टॉक पर इन्वेस्ट ना करें। फिलहाल दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर दोस्तों सेलेक्ट कर लेना। तो दोस्तों आज के सेशन पर जो कैंडल यहाँ पे क्रिएट होती हुई जो देखने को मिली है स्पिनिंग टॉप कैंडल। जी हाँ दोस्तों, स्पिनिंग बुलिश टॉप कैंडल आज के सेशन पर यहाँ पे क्रिएट होती हुई देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट जो है मूवमेंट तेजी से बदलने की जो क्षमता है वो रख सकता है और जो प्राइस में जो एक बड़ी उछाल बड़ा जो सर्किट है वो यहाँ पे मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों मैं इसी वजह से बता रहा था कि लगातार जो डेटा है वो कहीं ना कहीं चार्ट्स पैटर्न पर काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है और लो प्राइस पर दोस्तों अगर जहाँ तक मार्केट गिरता है तो दोस्तों नेक्स्ट मंथ हंड्रेड परसेंट मार्केट गिरेगा, तो लो प्राइस पर अच्छी खासी आप बाइंग बना ले, होल्डिंग बाय करके यहाँ पे नेक्स्ट मंथ में अच्छी खासी बाइंग करके अगर हाई प्राइस पर अगर सेल करना है तो थोड़ा सा फिर दोस्तों नेक्स्ट मंथ में बाय करके थोड़ा सा मिड टर्म की तरफ दोस्तों आगे बढ़ना, तो उसमें एक अच्छा खासा जो प्रॉफिट है वो हमारे लिए गेन होगा, एक अच्छा रिटर्न हम लोगों के लिए मिलने वाला है। क्योंकि कंपनी का जो सपोर्ट जोन एक अच्छा जो सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा इंक्रीज हुआ था। क्योंकि अगर इस लेवल से हम इस लेवल को अगर सपोर्ट जोन अगर क्रिएट करते हैं तो मार्केट में दोस्तों सपोर्ट जोन को कंपनी ने मार्केट में ब्रेक किया था और लगातार गिरावट हुई है। तो मार्केट अब वापस अगर देखा जाए तो दोस्तों अपमूव ट्रेंड की तरफ यहाँ पे कहीं ना कहीं वापस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो पेशेंस और अगर होल्ड हम बनाएंगे तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट गेन करके जाने की जो क्षमता है वो रख सकते हैं इस स्टॉक के ऊपर, पर लॉन्ग टर्म मिड टर्म के अंदर। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो comment सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी comment में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।